अनुपमा के आज के एपिसोड में एक और बला ट्विस देखने को मिला वनराज ने अपने बच्चों तोशू और पाकी के लिए एक सक्त स्तांस ले लिया है और उन्हें अपने फैंस लेके कॉंसीक्वेंसेस फेस करने पड़ रहे हैं यह जो सवाल है इसका जवाब आपको इस वीडियो में ही मिलेगा कि वनराज का यह टफ डिसीजन तोशू और पाकी के रिष्टे को कैसे इफेक्ट करेगा जब भी परिवार के बीच टेंशन बढ़ती है वनराज अपनी सक्ती और डिसीजन के लिए जाना जाता है इस बार भी तोशू और पाकी ने जो गलतियां की है उसके बाद वनराज ने उन्हें उनकी गलतियों का अंजाम भुगतने पर मजबूर कर दिया है लेकिन क्या यह सक्तीन दोनों के रिष्टे को मजबूत करेगी है फिर उनके बीच और दूरिया बढ़ जाएंगी आपको क्या लगता है वनराज के टफ स्टांस सही है क्या उनके फैंसले से तोशू और पाकी कुछ सीख पाएंगी या फिर ये रिष्टे में और कॉम्पलिकेशन्स लेकर आएगा और सोचिए अगर आप वनराज की जगए होते तो आप अपने बच्चों के साथ कैसे डील करते क्या आप भी ऐसे सक्ट फैसले लेते या फिर कुछ और करते कॉमेंट करके हमें जरूर बताईएगा कि आपका क्या रियक्शन होता अगर आप इस सिचुएशन का सामना करते अनपमर के फैंस आगे के एपिसोड के लिए तैयार हो जाईए क्योंकि ये कहानी अब और भी इंटेंस और इमोशनल होने वाली है जहां हर कैरेक्टर को अपने डिसीजन का कॉंसिक्टेंस फेस करना पड़ेगा तो अब सवाल हमारे वीवर्स के लिए आपको क्या लगता है कि वनराज के टफ स्टांस सही है और अगर आप वनराज की जगए होते तो आप कैसे रियाइट करते